इस वीडियो में हम बात करेंगे about the simplest type of organisms और we can say simplest type of animals जिन्हें हम कहते हैं sponges. Sponges हैं मेंबर्स ऑफ Phylum Porifera. जो Phylum Porifera है वो है पार्ट ऑफ किंगडम एनिमेलिया। तो इसका मतलब ये है कि ये सिंपलेस्ट टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म जिन्हें हम sponges कहते हैं, इन्हीं के अंदर प्रेजेंट होते हैं animals like character. So basically animal एक, अ, ऑर्गेनिजम्स को कहने के लिए उनके अंदर क्या करेक्टर्स होने चाहिए, उनके, उनके जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके जो सेल्स हैं वो यूकैरियोटिक होने चाहिए, उनके अराउंड कोई सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होनी चाहिए, उनका जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो हेटेरोट्रॉफिक होना चाहिए और उनके अंदर एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए, मतलब कि सेलुलर लेवल से मल्टी सेलुलर से आगे टिश्यू लेवल या ये सिस्टम इन ऑर्गेनिजम्स के अंदर होना चाहिए। तो वही फीचर्स हमें मिलती हैं अंडर द Phylum Porifera जिसके मेंबर्स हैं sponges. तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अबाउट द Phylum Porifera, उनके फीचर्स देखेंगे और डायग्राम से समझेंगे कि इनके अंदर किस टाइप का सिस्टम हमें मिलता है। सो Phylum Porifera, जो Phylum Porifera है इसके अंदर जो ऑर्गेनिज्म जो कि हमें बेसिक पहले वो फीचर्स तो होंगी ही जो एनिमल्स में होती हैं, मतलब कि सेलुलर लेवल जो है ये यूनिसेलुलर नहीं हो सकते ऑर्गेनिजम्स, इनके अंदर जो यूकैरियोटिक सेल मिलेंगे बिना सेल वॉल के प्रेजेंट होंगे और हेटेरोट्रॉफिक ये ऑर्गेनिजम्स होते हैं। तो इसके जो मेंबर्स हैं वो है Phylum Porifera के sponges. तो पहले लिखेंगे कि sponges are the members of this phylum. उसके बाद ये बात है कि sponges की बॉडी कैसी होती है। ये Phylum Porifera जो वर्ड है ये आया है फ्रॉम द वर्ड, मतलब इसका यही है कि बॉडी ऐसी जिसके अंदर हो काफ़ी सारे pores. तो sponges जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी बॉडी पे हमें काफ़ी सारे मिलते हैं pores, तो इनकी जो बॉडी है वो है पोरस। और उसके बाद आता है कि ये ऑर्गेनिजम्स पाए कहाँ जाते हैं। ये ऑर्गेनिजम्स हमें मिलते हैं एक्वेटिक एनवायरनमेंट में, मोस्टली मिलते हैं marine एनवायरनमेंट में, मतलब ये marine water में मिलते हैं। और जो दूसरे हैं और, अ, कुछ एक्सेप्शंस हैं जो, जो हमें मिलती हैं फ्रेश Water में भी। तो ये marine एनवायरनमेंट में रहते हैं, marine इनका हैबिटेट है। बट कुछ हैं जो कि हमें क्या मिलते हैं, अ, कुछ एनिमल्स, अ, sponges हैं जो कि हमें फ्रेश Water में भी मिलते हैं। इनका जो सेलुलर, अ, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब इनकी जो बॉडी है वो बनी होती है सेल्स की। सेल्स हैं वो आपस में कोऑर्डिनेशन में काम नहीं करते हैं, बेसिकली हल्का को-, कम कोऑर्डिनेशन होता है उनके पास। मोस्टली जो सेल्स हैं वो अपने अपने लेवल पे काम करते हैं, तो इस वजह से इनका जो बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन है वो टिश्यू तक तो नहीं जाता, तो इसे हम सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। तो इनका जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो गया वो हो गया सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। नेक्स्ट ये है कि ये ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं, ये ऑर्गेनिजम्स होते हैं सिडेंट्री या sessile, सिडेंट्री ऑर्गेनिजम्स होते हैं। सो ये ऑर्गेनिजम्स हैं, ये सिडेंट्री और sessile ऑर्गेनिजम्स होते हैं। इसका मतलब ये है कि ये ऑर्गेनिजम्स हैं अटैच होते हैं टू द सबस्ट्रेटम, इनकी एक जगह से दूसरी जगह ये लोकेट नहीं करते हैं, पर ये बॉडी की मूवमेंट शो करते हैं। इन ऑर्गेनिजम्स के पास कोई भी nervous system नहीं प्रेजेंट होता, नो nervous system. तो इनके पास कोई भी nervous system नहीं है, तो इनकी जो बॉडी है वो सबसे, इसलिए सबसे simplest type of the body है क्योंकि उनके अंदर कुछ इस टाइप के फीचर्स मिलते हैं। अब बात आती है इन ऑर्गेनिजम्स का स्ट्रक्चर कैसा है और इसके एग्जाम्पल्स हैं वो हम पढ़ेंगे। अब यहाँ पर आप जैसे एक डायग्राम में देख सकते हैं, इस डायग्राम में यहाँ पर हमें दिखाया है, डायग्राम है साइकिन का। अब इस साइकिन जो है एक टाइप का स्पॉन्ज है, इसकी बॉडी जैसे हम देख सकते हैं कि सिलेंड्रिकल है और सैक लाइक स्ट्रक्चर जिसके अंदर हमें दिख रहे हैं। इनके अंदर है जो अगर इनकी स्टार्टिंग में हम देखें तो ऊपर हमें दिखती है एक ओपनिंग जिसे हम बोलते हैं osculum, और इनकी बॉडी पे डिफरेंट टाइप के हमें pores दिख रहे हैं। ये जो pores हैं इन्हें हम बोलते हैं ostia. इन ऑर्गेनिजम्स के अंदर और क्या प्रेजेंट होता है, इनकी जो बॉडी है वो हमने देखा कि सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है तो सेल्स की बॉडी बनी हुई है। इनके जो सेल्स हैं वो इस तरह से अरेंज होते हैं कि ये बना देते हैं बीच में एक कैविटी जिसे हम कहते हैं spongocoel. ये जो spongocoel cavity है इसका काफ़ी मेन काम है, यही इनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने में हेल्प करती है। इन ऑर्गेनिजम्स में हमें एक सिंपल सा Water वेस्कुलर सिस्टम भी मिलता है, या हम कह सकते हैं Water सर्कुलेशन सिस्टम हमें इनके अंदर मिलता है। वेस्कुलर सिस्टम नहीं होगा, Water सर्कुलेटरी सिस्टम इनके अंदर मिलता है। अब इसमें क्या होता है कि osculum के थ्रू ये इन ऑर्गेनिजम्स के अंदर Water एंटर करेगा, spongocoel cavity में पहुंचेगा, spongocoel cavity से वो रेडियल कैनाल्स के थ्रू सारी बॉडी में सर्कुलेट होगा। और ये Water जो है, जैसे कि ब्लड हमारी बॉडी में काम करता है, ये Water ऐसे ही nutrients को लेकर आता है बॉडी में sponges की, और ये जो nutrients हैं वो सेल इनसे एक्सट्रैक्ट करेंगे और वेस्ट मटेरियल इस Water में छोड़ देते हैं। तो ये वेस्ट मटेरियल है वो spongocoel के थ्रू फिर बॉडी से बाहर थ्रू osculum बाहर चला जाता है। ऐसे ही डिफरेंट pores हैं जो ostia से यहाँ से भी एंट्री होती है ऐसी Water की, और ऐसे ही सारी जो मटेरियल है वो एक ही ओपनिंग से बाहर की तरफ चले जाते हैं। तो इनके अंदर प्रेजेंट होता है, हम कह सकते हैं प्रेजेंस ऑफ कैविटी, एक कैविटी प्रेजेंट होती है जिसे हम कहते हैं spongocoel cavity, जिसे हम कहते हैं spongocoel. तो एक spongocoel cavity इनके अंदर प्रेजेंट होती है। इनके अंदर होता है Water वेस्कुलर सिस्टम, अब इनकी जो बॉडी है वो पोरस है, काफ़ी सॉफ्ट है। तो इन ऑर्गेनिजम्स के अंदर एक स्पेशल टाइप का skeleton होता है जो कि बना होता है स्पाइक्यूल्स का, जो इनकी बॉडी को बेसिकली बाकी ऑर्गेनिज्म से या प्रे से या किसी भी डेंजर से बचाती है। तो वो स्पाइक्यूल्स जो इन ऑर्गेनिजम्स में प्रेजेंट होते हैं वो दो टाइप के हो सकते हैं, जिसके बेसिस पे हमने sponges को दो में डिवाइड किया। तो इनके अंदर होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, there are present spicules which form the skeleton of sponges. तो sponges का जो skeleton बनाते हैं वो होते हैं स्पाइक्यूल्स। अब स्पाइक्यूल्स इनके अंदर हो सकते हैं दो टाइप के, बेस के वो किसके ऊपर बने हुए हैं। तो इसमें जो स्पाइक्यूल्स हमारे पास होते हैं, जो स्पाइक्यूल्स हैं वो हो गए दो टाइप के। एक होते हैं हमारे पास जो स्पाइक्यूल्स होते हैं वो होते हैं कैल्शियम कार्बोनेट के बने हुए। एक हमारे पास होते हैं कैल्शियम कार्बोनेट के बने हुए और एक हमारे पास बने होते हैं सिलिकॉन के। सो, जिनके अंदर कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है स्पाइक्यूल्स, और कुछ के अंदर हमें सिलिका या सिलिकॉन का बना होता है, आ, कहते हैं, सिलिका और सिलिकॉन का बना होते हैं स्पाइक्यूल्स। और दूसरी तरफ जो कैल्शियम कार्बोनेट हमारे पास है उस, उन वाले जो sponges को हम बोलेंगे जिसमें ये skeleton मिलेगा उन्हें हम बोलते हैं chalk sponge. और जिनके अंदर हमें सिलिकॉन का skeleton मिलेगा उन्हें हम बोल देते हैं ग्लास sponges. सो इस टाइप से हम डिवाइड करते हैं sponges को डिफरेंट टाइप में। इनके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, इनके एग्जाम्पल्स हमारे पास हैं साइकेन, स्पोंजिला, यूस्पोंजिया, उसके बाद है यूप्लेक्टिला, एस्परजिलम। सो ये इसके मेंबर्स हैं। साइकेन हो गया, स्पोंजिला हो गया, यूस्पोंजिया, यूप्लेक्टिला, एस्परजिलम। इसको हम वीनस फ्लावर बास्केट भी बोल देते हैं। जापानीज में इसका काफ़ी यूज़ होता है। इसको ग्रीट करने के लिए किसी भी सामने वाले इंसान को हम देते हैं इस टाइप के स्पोंजियाज को। तो यूप्लेक्टिला, एस्परजिलस, स्पोंजिला एक फ्रेश Water स्पॉन्ज है, यूस्पोंजिया इसको बाथ स्पॉन्ज बोलते हैं, और साइकेन है जो कि हम यहाँ पे डायग्राम में देख पा रहे हैं। तो ये है हमारे पास सिंपल फीचर्स हैं पोरीफेरा की, जिसे हम एक बार ये दोबारा रिवाइज करने की कोशिश करते हैं। जो Phylum Porifera है हमने पढ़ा, ये किंगडम एनिमेलिया के अंडर आता है। पोरीफेरा वर्ड है कि इन ऑर्गेनिजम्स की जो बॉडी है वो पोरस होती है, मतलब pores होते हैं इनकी बॉडी पे काफ़ी सारे। सिंपलेस्ट टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स हैं, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इनके अंदर मिलता है।
इनमें जो हर सेल है वो अपना फंक्शन खुद परफॉर्म करता है, वो कोऑर्डिनेशन दिखाएगा अदर सेल्स के साथ, बट टिश्यू के लेवल तक की कोऑर्डिनेशन नहीं होती, इसलिए tissues तो नहीं होते, इसलिए इन ऑर्गेनिज्म को multicellular ऑर्गेनिज्म बोला है। उसके बाद है कि इनका जो, अ, मेनली जो इनका हैबिटेट होता है वो marine होता है, पर इनमें हमने कहा है कि जैसे स्पॉन्जिला है is an example of fresh water sponge, तो हमें इसमें कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं, एक्सेप्शनल केसेस हैं जो कि फ्रेश Water में भी मिलते हैं। ये हमारे होते हैं ओशंस के बिल्कुल डीप में जाके अंडर, जहाँ पे सबस्ट्रेटम से अटैच होते हैं ओशन से। ये सिडेंट्री है, लोकेट नहीं करते एक जगह से दूसरी जगह, वैसे मूवमेंट शो करते हैं। आफ्टर दैट है कि इनमें nervous system कोई नहीं होता, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ये दिखाते हैं। इनमें एक कैविटी प्रेजेंट होती है जिसे हम कहते हैं spongocoel, जो हम इस डायग्राम में देख सकते हैं। spongocoel cavity में हमने पढ़ा कि इसके अंदर Water की एंट्री होती है, इसके थ्रू Water है वो रेडियल कैनाल्स में जाता है, रेडियल कैनाल से Water से जो हर सेल है वो न्यूट्रिएंट एक्सट्रैक्ट करेगा। न्यूट्रिएंट एक्सट्रैक्ट करने के बाद उसी Water में ही ये सेल्स हैं वो वेस्ट मटेरियल एक्सक्रीट, एक्सक्रीट करेंगे और उसके थ्रू ये spongocoel cavity में एंटर करेगा Water, जहाँ से ये osculum के थ्रू बाहर चला जाएगा। पूरी बॉडी जिन पोर से इनकी जो आउटर, अ, जो आउटर एग्जिट है हर पोर कैनाल की, वो जो आउटर एग्जिट है वो एंड होती है एक पोर पे, उसको हम बोलते हैं ostia, as we can see in the diagram. After that हमारे पास है इनकी बॉडी है का एक्सोस्केलेटन है वो spicules का बना होता है। spicules हैं, अ, spicules हैं वो क्या करते हैं, इनकी बॉडी को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे क्योंकि इनकी बॉडी काफ़ी सॉफ्ट होती है। प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए जो spicules हैं वो दो टाइप के हो सकते हैं, अगर वो कैल्शियम कार्बोनेट के बने हो सकते हैं, वो सिलिकॉन के बने हो सकते हैं। अगर ये कैल्शियम कार्बोनेट के बने हुए हैं तो इनको हम chalk sponges बोलेंगे, और अगर ये सिलिकॉन के बने हुए हैं तो हम इन्हें ग्लास sponges बोलेंगे। एग्जाम्पल्स हमारे पास आते हैं Sycon, Spongilla, Euspongia, Euplectella aspergillum. Euplectella aspergillum को हम और भी बोलते हैं वीनस फ्लावर बास्केट। सो ये हैं हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं स्पॉन्जिला के, और सबसे सिंपलेस्ट एनिमल किंगडम के हमने ऑर्गेनिजम्स पढ़े हैं। इसके सिवा और भी हमारे पास फाइलम जो हमारे पास Porifera है, काफ़ी फाइलम्स हैं एनिमल्स के, सबसे सिंपलेस्ट हमारे पास ये ही हैं। अब बात आती है इनके इतने सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे साइंटिफिक नेम हो जाते हैं, और बाकी साइंस के काफ़ी टॉपिक्स हैं जो काफ़ी बच्चों को काफ़ी मुश्किल लगते हैं। उसके लिए आप क्या करना पड़ेगा आपको, उसके लिए आपको हर टॉपिक के ऊपर करनी पड़ेगी लॉट ऑफ प्रैक्टिस। तो प्रैक्टिस करने के लिए आपको करने होंगे मैक्सिमम क्वेश्चंस अटेम्प्ट। उसके लिए आप जा सकते हैं हमारे वेब पोर्टल पर विच इज़ abhyasonline.in। वहाँ पर मिलेगा आपको हर कंसेप्ट के ऊपर वास्ट नंबर ऑफ क्वेश्चंस। उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने पर आपको उनकी प्रॉपर एनालिसिस अवेलेबल होगी, जिससे आप अपने वीक एरियाज जानकर कॉम्पिटिशन्स के लिए बेटर प्रिपेयर कर सकते हैं। So I would suggest you to visit our website abhyasonline.in.